नमस्कार दोस्तों, मैं vishnu singh, आप देख रहे हैं Khabar Aas Pass। इस समय हम मौजूद है झंझारपुर के ललित कर्पूरी स्टेडियम में। जी हाँ, ये ललित कर्पूरी स्टेडियम का ग्राउंड है, आप विजुअल में देख भी रहे होंगे। काफ़ी लंबा चौड़ा ग्राउंड है। और मैं आपको बता दूं, मधुबनी में अगर कहा जाए तो पूरे मधुबनी में अगर कहीं पर खेलने के लिए कोई ग्राउंड है नाम के लिए तो ललित कर्पूरी स्टेडियम है। काफ़ी लंबा क्षेत्र है, ना केवल क्रिकेट बल्कि फुटबॉल के लिए भी यहाँ पे एक अच्छा ग्राउंड हो सकता है। लेकिन इस स्टेडियम का ये दुर्भाग्य है कि ना तो यहाँ पर घास है और ना ही यहाँ पर समतल ज़मीन है और ना ही यहाँ पर खेलने के लिए कोई पिच है। मेरे सामने आप देख सकते हैं यहाँ पर जानवर वगैरह चर रहे हैं, बकरी वगैरह, या चारों तरफ कहीं पर भी कोई फेंसिंग नहीं है। और स्टेडियम नाम सुन के लोगों के दिमाग में आता है, एक ऐसे ग्राउंड की कल्पना करते हैं जहां पर चारों तरफ हरी घास होती है, खेलने के लिए अच्छी पिच होती है और बैठने के लिए अच्छे पवेलियन होते हैं। लेकिन ना तो यहाँ पर बैठने के लिए अच्छे पवेलियन है, ना ही हरी घासें हैं और ना ही यहाँ पर खेलने के लिए कोई पिच है। ऐसा नहीं है कि झंझारपुर में क्रिकेटर नहीं है और झंझारपुर में क्रिकेट खेलने वाले बच्चे नहीं हैं। क्रिकेटर भी है, पिच भी बनती है, मैच भी होते हैं। और ललित कर्पूरी स्टेडियम में ना केवल स्थानीय खिलाड़ी बल्कि अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी भी आकर खेल चुके हैं। फिर चाहे वो सबा करीम हो या बड़े-बड़े ऐसे क्रिकेटर जो यहाँ पर आकर खेल चुके हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पर दुर्दशा दिखाने की कोशिश करूँगा। एक तरफ हम जहाँ कहते हैं, हमारी शासन प्रशासन कहती है कि हम स्टेडियम के लिए पैसा देंगे, स्टेडियम को अच्छा बनाएंगे, वहीं पर स्टेडियम के मौजूद होने पर भी ललित कर्पूरी अपनी दुर्दशा को रो रहा है। यहाँ पर ना तो इसकी दुर्दशा को कोई देखने वाला है और ना ही कोई सुनने वाला है। ये देख सकते हैं, ये यहाँ की पिच है। मैं आपको पिच को करीब से दिखाने की कोशिश करूँगा। ये ललित कर्पूरी की टर्फ पिच है और इसी पिच पर खेल के हम उम्मीद करते हैं, कल्पना करते हैं कि झंझारपुर का कोई खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेले। क्या आपको लगता है इस पिच पर खेलकर कोई खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेल सकता है? हमें तो लगता है इस पिच पर खेल के खिलाड़ी सिर्फ अपने दांत और मुंह तुड़वा सकता है, क्योंकि ये पिच इतनी बदतर स्थिति में है कि इससे आप एक अच्छे क्रिकेट की कल्पना नहीं कर सकते। छब्बीस जनवरी का दिन आ रहा है और यही स्टेडियम होगा जहां पर परेड होगी, बहुत सारे स्कूल के बच्चे आएंगे, बहुत सारे मुख्य अतिथि आएंगे, अतिथिगण आएंगे। लेकिन ग्राउंड की दुर्दशा ये है कि कहीं पर ग्राउंड एक फीट गहरा है तो कहीं पर एक फीट ऊंचा है और ग्राउंड अपनी दुर्दशा को रो रहा है।
इसके अलावा मैं बता दूं आपको, जब भी झंझारपुर में कोई बड़ा मेला होता है, बड़ा आयोजन होता है, फिर चाहे वो इंद्र पूजा का मेला होता है, चाहे हमारे मुख्यमंत्री जी यहाँ आते हैं या उप मुख्यमंत्री जी यहाँ आते हैं या किसी भी बड़े नेता का यहाँ आगमन होता है, तो सबसे पहले उनके दिमाग में जो ग्राउंड आता है वो आता है ललित कर्पूरी स्टेडियम। ललित कर्पूरी स्टेडियम नाम से लगता है कि ललित कर्पूरी स्टेडियम है। ऐसा नहीं है कि ललित कर्पूरी स्टेडियम कोई नया नाम है, ये एक जाना पहचाना नाम है और पूरे मधुबनी ना केवल पूरे बिहार में ललित कर्पूरी स्टेडियम एक जाना पहचाना नाम है। लेकिन हम कल्पना करते हैं कि ललित कर्पूरी स्टेडियम जाएंगे। बूढ़े आदमी अपने बच्चों को कहते हैं कि झंझारपुर में एक बहुत अच्छा स्टेडियम है, ललित कर्पूरी स्टेडियम। तो आज हम ललित कर्पूरी स्टेडियम में ही आए हैं और आपको दिखा रहे हैं ललित कर्पूरी स्टेडियम की दुर्दशा। मैं आपको बता दूं, जब कभी कोई आता है और सुनता है कि झंझारपुर में एक स्टेडियम है ललित कर्पूरी स्टेडियम, तो उसके वो क्रिकेटर हो या खेल का दीवाना होता है तो उसके मन में एक इच्छा जागती है कि हम स्टेडियम में जाएंगे, खेलेंगे, बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, इस ललित कर्पूरी स्टेडियम में ना तो खेलने के लिए पिच है, ना ही खेलने के लिए जगह है। आप देख सकते हैं जो नेट्स लगे हुए हैं वो भी अपनी बदतर स्थिति में लगे हुए हैं और यहाँ के खिलाड़ी लगातार निराश है। आखिर आवाज़ उठाई भी तो किसको उठाए? मधुबनी में ग्राउंड का अभाव है, उनके पास स्टेडियम नहीं है। जो स्टेडियम है वो चारों तरफ से गंदे पानी से घिरा हुआ है और मधुबनी के खिलाड़ी अपनी दुर्दशा को रो रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ झंझारपुर में स्टेडियम तो है, लेकिन इस स्टेडियम का रख रखाव किसी भी तरीके का रख रखाव नहीं है। आम तौर पर यहाँ पर असामाजिक तत्व, गुंडे तरह के आदमी घूमते रहते हैं और अगर रात बिरात तो यहाँ पर हमको लगता है कि अकेले दुकेले में लूटपाट भी होती होगी या नशाखोरी भी होती होगी। सभी तरह के यहाँ पर काम हो सकते हैं, क्योंकि ना तो यहाँ लाइट की व्यवस्था है और ना ही किसी तरह की यहाँ पर कोई व्यवस्था है। चारों तरफ आप बाउंड्री देख रखे हैं, बाउंड्री टूटी हुई बाउंड्री है। आमतौर पर गाय, बकरी, सुअर और बहुत सारे जंगली जानवर यहाँ पर चरते रहते हैं। और इसके अलावा फिर भी हम कहते हैं कि ये ललित कर्पूरी स्टेडियम है। तो आज हम पहुँचे थे ललित कर्पूरी स्टेडियम में। बहुत सारे स्थानीय लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं, हम उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे और साथ साथ आपकी बात कराएंगे कैसे कैसे यहाँ पर क्या हाल चाल है। स्थानीय लोग भी खड़े हैं, हम उनसे जानकारी लेना चाहेंगे। क्या भाई साहब, आपने कभी स्टेडियम देखा है अपने जीवन में?
हाँ देखे हैं।
कैसा, कहाँ का स्टेडियम देखा है?
जैसे सिवान का है।
सिवान का स्टेडियम देखा है।
जी।
कैसा स्टेडियम है वो?
वो बढ़िया है, वो बढ़िया व्यवस्था वहाँ के हुआ है।
हम्म, घास घूस है सब जगह, पानी वानी का सब व्यवस्था है।
हाँ। सब व्यवस्था है।
तो अभी पटना में एक मैच हुआ था जो कि बम्बई और बिहार का मैच हुआ था। मोइनुल हक करके स्टेडियम था और स्टेडियम की दुर्दशा दिखाई गई थी। खिलाड़ी इतने अच्छे अच्छे इंटरनेशनल शिवम दुबे जैसे खिलाड़ी वहाँ पर खेलने आए थे, लेकिन ग्राउंड की दशा और साथ साथ स्टेडियम की जो दुर्दशा थी उसको देखकर पूरे भारत में बिहार की किरकिरी हुई। और वहीं पर हम यहाँ पर पहुँचे हैं। क्या लगता है कि स्टेडियम है ये? स्टेडियम लायक है जगह ये?
नहीं स्टेडियम के जैसा तो लग नहीं रहा है।
लग नहीं रहा है, लेकिन है स्टेडियम ये।
हाँ स्टेडियम है।
स्टेडियम ये है लेकिन लग नहीं रहा है।
हाँ।
तो यहाँ पर ये भाई खड़े थे, हमने इनसे जानकारी ली। यहाँ पर कुछ बच्चे भी है जो क्रिकेट खेल रहे हैं, हम उससे भी जानकारी लेंगे।
यहाँ पर
बहुत सारे बच्चे भी खड़े हैं। क्या लगता है बच्चे, इस ग्राउंड में सुधार होना चाहिए?
बिल्कुल होना चाहिए।
क्या होना चाहिए इसमें?
अच्छा पिच बनना चाहिए यहाँ पर घास उसका व्यवस्था पानी उनी का व्यवस्था होना चाहिए।
या लाइट वाइट का व्यवस्था होना चाहिए।
हाँ।
यहाँ पर कभी ऐसा हुआ है लाइट का व्यवस्था हो, घास हो, पानी हो, कभी देखा है इस ग्राउंड में?
नहीं नहीं। नहीं।
ये स्टेडियम है, क्या लगता है ये स्टेडियम है आप लोगों के लिए?
स्टेडियम है लेकिन स्टेडियम जैसा लग नहीं रहा है।
स्टेडियम जैसा लग नहीं रहा है। सरकार कहती है कि हम फंड पास करेंगे, 10 करोड़ 20 करोड़ इस ग्राउंड को मिलेगा, ये ग्राउंड बनेगा, लेकिन क्या कई सालों से तो हम लोग देख रहे हैं, लेकिन इस ग्राउंड में अभी तक कोई भी सुधार नहीं हुआ है।
भी देख रहे हैं।
हालांकि सुधार की बहुत ज़रूरत है, लगातार मांग उठाई जा रही है। हमने स्थानीय एसडीओ से भी बात की, उन्होंने भी कहा कि इस स्टेडियम के बारे में कुछ जानकारी ली जाएगी, लेकिन अभी तक ये स्टेडियम अपनी दुर्दशा को रो रहा है। उम्मीद करता हूँ इस तरह के वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। और यदि आप भी क्रिकेट प्रेमी हैं और मधुबनी जिला के निवासी है, ना केवल मधुबनी जिला के निवासी और बिहार के निवासी है, और आप भी चाहते हैं आपके बिहार में स्टेडियम की दशा में सुधार हो, तो आप कमेंट ज़रूर करें, ताकि ये कमेंट के द्वारा सरकार जागे और ललित कर्पूरी स्टेडियम में फिर से ये मैच हो सके, ललित कर्पूरी में फिर से उस तरह के स्तरीय मैच हो सके और क्रिकेटर यहाँ पर खेल के अपने आप को सौभाग्यशाली समझे और हमारे झंझारपुर मधुबनी से भी कोई अंतर्राष्ट्रीय स्तर का क्रिकेटर निकल सके। इस तरह के वीडियो के साथ फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।